Welcome friend, तो चलिए आज हम लोग पढ़ने वाले हैं jac board class 11th arts का Economics का अध्याय 6 परिक्षेपण के माप। इसका महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन देखेंगे जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है फ्रेंड। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, चरम मूल्यों से सर्वाधिक प्रभावित होने वाला अपकिरण की माप है। ऑप्शन ए में है विस्तार, बी में माध्य विचलन, सी में है परमाप विचलन, डी में है चतुर्थक विचलन। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए विस्तार। दूसरा क्वेश्चन है, परस का अर्थ है, यहाँ परास होना चाहिए, मिस प्रिंटिंग है। परास का अर्थ है, ऑप्शन ए में है अधिकतम एवं न्यूनतम प्रेक्षणों के बीच अंतर, बी में है न्यूनतम एवं अधिकतम प्रेक्षणों के बीच अंतर, सी में है अधिकतम एवं न्यूनतम प्रेक्षणों का औसत, डी ऑप्शन में है अधिकतम एवं न्यूनतम प्रेक्षणों का अनुपात। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा फ्रेंड ऑप्शन नंबर ए अधिकतम एवं न्यूनतम प्रेक्षणों के बीच अंतर। तीसरा प्रश्न फ्रेंड गलत दिया गया है, निम्न तालिका से विस्तार ज्ञात करें। तो विस्तार देखिए ज्ञात करेंगे तो इसमें सबका अलग अलग आएगा, सबसे 10 में एक घटाएंगे, विस्तार मतलब 10 माइनस एक तो 9 हो जाएगा, तो सबका अलग अलग मान आएगा। तो यहाँ क्वेश्चन जो है गलत दिया गया है, तो आप याद रख लीजिए विस्तार किस टाइप से निकालना है। अधिकतम मान में क्या करना है, न्यूनतम मान को घटा देना, उसी को हम लोग विस्तार कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चौथा क्वेश्चन है, किस अर्थशास्त्री के अनुसार अपकिरण पदों के बीच विचरण का माप है। ऑप्शन ए में है मार्शल, बी में है बाउले, सी में है केन्स, डी में है रॉबिन्स। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा option number B Bowley. Next question है पांचवा नंबर, समंकों या फिर आंकड़ों के अपकिरण मापने की सबसे सरल माप है। ऑप्शन ए में है विस्तार, बी में है मध्यिका, सी में है बहुलक, डी में इनमें कोई नहीं। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा फ्रेंड ऑप्शन नंबर ए विस्तार। नेक्स्ट क्वेश्चन है छः नंबर, पदों के विचरण के माप को कहा जाता है। ऑप्शन ए में है विस्तार, बी में है माध्य, सी में है अपकिरण, डी में इनमें कोई नहीं। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अपकिरण। सातवां प्रश्न है, विस्तार गुणांक का सूत्र है। ऑप्शन ए में है एल माइनस एस बट्टा दो, बी में है एल प्लस एस बट्टा दो, सी ऑप्शन में है एल माइनस एस बट्टा L plus S, D option में है इनमें कोई नहीं। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा option number C L minus S बट्टा एल प्लस एस होता है विस्तार गुणांक का सूत्र। इंपॉर्टेंट है सूत्र, आपको याद रखना है, तभी आके आपका सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आठवां नंबर, निम्न आंकड़ों से विस्तार यानी कि रेंज ज्ञात करें। रेंज भी आपका लिखा हो सकता है। तो देखिए दिया गया है आंकड़ा अंठावन, बहत्तर, पैंतीस, अड़तालीस, तिरसठ, इक्यासी। तो आपका रेंज का सूत्र क्या आता है, अधिकतम में न्यूनतम को माइनस कर देना है।
अधिकतम मान माइनस न्यूनतम मान। तो अधिकतम मान यहाँ कितना है, तो इक्यासी है। न्यूनतम मान कितना है यहाँ देख सकते हैं आप, पैंतीस है सबसे कम, तो माइनस कर देंगे अधिकतम मान में न्यूनतम मान को। तो एक में पाँच नहीं जाएगा तो एक यहाँ से कैरी कर लेंगे तो ग्यारह हो जाएगा, ग्यारह में पाँच जाएगा तो छः हो जाएगा, यहाँ सात बचा, सात में तीन जाएगा तो चार हो जाएगा। आपका ऑप्शन छियालीस होना चाहिए, ऑप्शन छियालीस यहाँ नहीं है तो यह यहाँ मिसप्रिंटिंग है, तो आप याद रख लीजिएगा, इसका आंसर क्या हो जाएगा, छियालीस हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नौ नंबर है, निम्न आंकड़ों का विस्तार गुणांक होगा। तो विस्तार गुणांक आपका निकालना है तो आपको सूत्र याद रख लेना, एल माइनस एस बट्टा एल प्लस एस होता है। तो एल कितना है, एल यहाँ गुणांक निकालना है तो एल मतलब सबसे ज़्यादा लार्जेस्ट नंबर, तो लार्जेस्ट नंबर यहाँ कितना है, सेवेंटी टू, बहत्तर है, और लोवेस्ट स्मॉलेस्ट नंबर क्या है, चौबीस है। बहत्तर माइनस चौबीस और यहाँ बहत्तर प्लस चौबीस करेंगे तो बहत्तर माइनस चौबीस कितना होता है, तो अड़तालीस होता है, बट्टा में हो जाएगा बहत्तर जो चौबीस करेंगे तो हम लोग छियानवे होता है। अब इसको कट जाएगा, अड़तालीस से के अड़तालीस, अड़तालीस दूनी छियानवे, एक बटा दो हो जाएगा। अब दो से एक को डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, जीरो पॉइंट फाइव आएगा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, zero point five, option D इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। दस नंबर का क्वेश्चन है, निम्न आंकड़ों के लिए विस्तार है, इसका विस्तार निकालना है तो इसमें सबसे ज़्यादा कौन है, अस्सी है। अस्सी में माइनस करेंगे माइनस दस को, क्योंकि सबसे कम क्या है, माइनस दस, तो माइनस माइनस क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है, तो अस्सी दस क्या हो जाएगा, नब्बे, इसका ऑप्शन ए हो जाएगा राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन ग्यारह नंबर है, अधिकतम तथा न्यूनतम मूल्यों के बीच का अंतर होता है, तो क्या होता है, ये विस्तार होता है, ऑप्शन ए में दिया हुआ विस्तार, तो इसको ठीक कर देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है बारह नंबर, इनमें से कौन से सूत्र का प्रयोग अंतर, चतुर्थक, विस्तार यानी कि परास, परास भी आपका मिल सकता है फ्रेंड, इसलिए याद रखना, रेंज, विस्तार, परास तीनों में आपको कोई भी मिलेगा तो माइनस करना, ज्ञात करने के लिए किया जाता है। तो इसका ऑप्शन ए में है Q one minus Q two बट्टा दो, बी ऑप्शन में है Q one plus Q two बट्टा दो, सी में है Q three minus Q one, D option में है Q three plus Q one. तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, option number C, Q three minus Q one. Next question है तेरह नंबर, निम्न में से मिसप्रिंटिंग है, कौन सी अपकिरण की एकमात्र माप है? ऑप्शन ए में विचलन गुणांक, बी में विस्तार, सी में माध्य विचलन, डी में है परमाप विचलन। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, विचलन गुणांक। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौदह नंबर, खुले सिरे वाले वर्गों में अपकिरण का उपयुक्त माप है। ऑप्शन ए में है विस्तार, बी में है चतुर्थक विचलन, सी में है माध्य विचलन, डी में है परमाप विचलन। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, चतुर्थक विचलन। नेक्स्ट क्वेश्चन है पंद्रह नंबर, चतुर्थक विचलन का सूत्र है। ऑप्शन ए में है Q three minus Q one बट्टा Q three plus Q one, B option में एल माइनस एस, सी में है Q three plus Q one बट्टा दो, डी ऑप्शन में Q three minus Q one बट्टा दो। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? Option number D Q three minus Q one बट्टा दो। नेक्स्ट क्वेश्चन है सोलह नंबर, प्लस माइनस चिन्हों को छोड़ दिया जाता है खाली स्थान की गणना में। विस्तार में ऑप्शन ए में है विस्तार, विस्तार बी में है माध्य विचलन, सी में है परमाप विचलन, डी में है चतुर्थक विचलन। तो इसका राइट ऑप्शन क्या आ जाएगा फ्रेंड? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, माध्य विचलन। नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्रह नंबर, व्यक्तिगत श्रेणी में समांतर माध्य से माध्य विचलन के माप का सूत्र है। ऑप्शन ए में है एम डी बराबर क्या आता है sigma D X magnitude D X upon N. तो इसका राइट ऑप्शन यही हो जाएगा, याद रख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है अठारह नंबर, माध्य विचलन निकाला जा सकता है। तो इसका ऑप्शन ए में है बहुलक, बी में है माध्य, सी में माध्यिका, डी में इनमें कोई नहीं, इनमें कोई एक। तो इसका राइट ऑप्शन क्या आ जाएगा? इनमें कोई नहीं होना चाहिए, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। माध्य विचलन निकाला जा सकता है तो इनमें कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है उन्नीस नंबर, सही कथन को चुने। ऑप्शन ए में है माध्य विचलन केवल समांतर माध्य से आगणित आगणित होता है, बी में है परमाप विचलन प्लस माइनस चिन्हों को अंदेशो करता है, सी ऑप्शन में परमाण परमाप विचलन मूल से स्वतंत्र है, डी ऑप्शन में परमाप विचलन पैमाने से स्वतंत्र है। तो इसका राइट ऑप्शन क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, परमाप विचलन मूल्य से स्वतंत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बीस नंबर, अपकिरण की सर्वश्रेष्ठ माप है। ऑप्शन ए में है परमाप विचलन, बी में है माध्य विचलन, सी में है विस्तार, डी में है चतुर्थक विचलन। तो इसका राइट ऑप्शन क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, परमाप विचलन। नेक्स्ट क्वेश्चन है इक्कीस नंबर, अपकिरण निम्न की सहायता से भी मापा जा सकता है। ऑप्शन ए में है आयत चित्र, बी में ओजाइव, सी में है लोरेंस वक्र, डी में है वृत्त चित्र। तो इसका राइट ऑप्शन क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर सी लोरेंस वक्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है बाईस नंबर, परमाप विचलन का विस्तार निम्न में से किस किसकी देन है? ऑप्शन ए में है कार्ल पियर्सन, बी में बाउले, सी में है एकेनबाल, डी में इनमें कोई नहीं। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, कार्ल पियर्सन। नेक्स्ट क्वेश्चन है तेईस नंबर, परमाप विचलन के गुणांक का सूत्र है। इसका ऑप्शन राइट ऑप्शन ए हो जाएगा, delta by X magnitude, lambda भी बोल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौबीस नंबर, श्रेणी के प्रत्येक मूल्य पर आधारित माप है। ऑप्शन ए में है विस्तार, बी में चतुर्थक विचलन, सी में परमाप विचलन, डी में इनमें सभी। तो इसका राइट ऑप्शन क्या जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, परमाप विचलन। नेक्स्ट क्वेश्चन है पच्चीस नंबर, परमाप विचलन हमेशा परिकलित किया जाता है। ऑप्शन ए में माध्य से, बी में बहुलक से, सी में माध्यिका से, डी इनमें सभी। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा माध्य से। लास्ट क्वेश्चन है छब्बीस नंबर, निम्न में से कौन सी अपकिरण की माप नहीं है? ऑप्शन ए में माध्य विचलन, बी में परमाप विचलन, सी में बहुलक, डी में इनमें कोई नहीं। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बहुलक। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।